आप देख रहे हैं AR TV Cha.
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं AR TV पर worldnews. सऊदी अरब जाने वाले मुसाफिरीन के लिए नए हिदायतनामा जारी, अब ये काम करना होगा ज़रूरी।
सऊदी अरब सिविल एविएशन अथॉरिटी ने मुल्क में पहुंचने वाले मुसाफिरों के लिए नया हिदायतनामा जारी कर दिया है। सऊदी अरब की general authority of civil aviation की जानिब से तमाम एयरलाइंस के लिए गाइडलाइंस जारी कर दी गई हैं, जिसके तहत सऊदी अरब पहुंचने वाले मुसाफिरों का ऐप पर रजिस्ट्रेशन होना लाजमी होगा। सऊदी अरब आने वाले मुसाफिर अपने मोबाइल फ़ोन्स में ऐप डाउनलोड लाजमी करें और अगर मुसाफिर ऐप से मुतालिक आगाह नहीं है तो एयरलाइंस इस बात को यकीनी बनाएंगे कि मुसाफिरों को ऐप से मुतालिक आगाही हो। सऊदी सिविल एविएशन का कहना है कि मुसाफिरों का ऐप लाजमी रजिस्ट्रेशन का फैसला सऊदी एविएशन एक्ट आर्टिकल 23 के तहत किया गया है। ऐप पर रजिस्टर्ड ना होने वाले मुसाफिरों के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। वाज़ेह रहे कि इससे क़ब्ल सऊदी अरब से गैर मुल्की मुसाफिरों के ममलकत में दाखिले के लिए ऑनलाइन पोर्टल पर डेटा इंदराज करना लाजमी करार दिया गया था। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सऊदी अरब की जानिब से मुसाफिरों को दौरान बोर्डिंग तफसीलात एयरलाइंस को लाजमी फराहम करना होगी। मुसाफिरों को मोबाइल फ़ोन पर रजिस्ट्रेशन का मैसेज दिखाना होगा। नीज़ रजिस्ट्रेशन नंबर के साथ प्रिंट सर्टिफिकेट भी दिखाना होगा, जबकि वेबसाइट के ज़रिए पासपोर्ट नंबर से रजिस्ट्रेशन की तस्दीक भी करनी होगी। ख्याल रहे कि 16 जून से नए कवानीन पर अमल दरामद लाजमी करार दी गई है।
मुत्तहिदा अरब इमारात की हिंदुस्तान और पाकिस्तान समेत दीगर ममालिक पर नए पाबंदियाँ, 6 जुलाई तक परवाज़ों पर पाबंदियाँ रहेगी।
जारी करदा सर्कुलर में कहा गया है कि मुसाफिरों के लिए ज़रूरी है कि वो ट्रांजिट परेड के दौरान होटलों में करंतना करें। मुसाफिरों को इस दौरान सिर्फ होटल और एयरपोर्ट के दरमियान सफ़र करने की इजाज़त है, लेकिन वो इस दौरान मुत्तहिदा अरब इमारात के लोगों से मेलजोल भी नहीं कर सकेंगे। मुत्तहिदा अरब इमारात ने आलमी वबा करार दिए जाने वाले कोरोना वायरस के बाइस पाकिस्तान, हिंदुस्तान, नाइजीरिया, नेपाल और युगांडा से पहुंचने वाली चार्टर परवाज़ों पर नई पाबंदियां आयद कर दी हैं। तफसीलात के मुताबिक जनरल सिविल एविएशन अथॉरिटी की जानिब से जारी होने वाले नए सर्कुलर में कहा गया है कि मुसाफिरों के लिए ज़रूरी होगा कि वो कम से कम 10 रोज़ के लिए ट्रैकिंग डिवाइस पहने। इस ज़िम्मन में बताया गया है कि अबू ज़ैबी, शारजा और रसुल खैमा पहुंचने वालों को डिवाइसेस दी जा चुकी हैं। खलीज के मारूफ अंग्रेज़ी अखबार खलीज टाइम्स के मुताबिक चार्टर्ड फ्लाइट्स ऑपरेटर्स ने इस बात की तस्दीक भी की है। सितंबर 2020 से अबू ज़ैबी पहुंचने वालों के लिए ज़रूरी है कि वो घर में 14 रोज़ा करंतना के दौरान डिवाइस पहने रखें। इस सिलसिले में कहा गया है कि पहुंचने वाले मुसाफिरों के लिए ज़रूरी है कि पहुंचने के बाद पीसीआर टेस्ट भी करवाएं, जबकि इसके बाद आइसोलेशन के चौथे और आठवें रोज़ भी पीसीआर करवाएं। जारी करदा हिदायत के मुताबिक दुबई में मुसाफिरों के लिए 10 रोज़ा आइसोलेशन पीरियड और पीआरसी टेस्ट लाजमी है।
इंटरनेट पर अक्सर ऐसे अनोखे मनाजिर वाले वीडियोस वायरल होते रहते हैं जिनको देखने पर पूरा दिन अच्छा गुजरता है और वीडियो को बार-बार देखने का दिल करता है।
ऐसी ही एक video social media website Facebook और साथ ही इंस्टाग्राम पर देखी गई है, जिसको देखकर सारिफीन साल 2021 की खूबसूरत तरीन वीडियो करार दे रहे हैं। ये वीडियो हिंदुस्तान की है, जिसे मेघराज नामी सारिफ ने शेयर की है। वीडियो में देखा गया है कि एक आदमी किसी ढाबे में दाल चावल खा रहा है और इसी प्लेट में मैना भी दाल चावल खाकर लुत्फ़अंदोज़ हो रही है। मज़कूरा वीडियो को सारिफीन बेहद पसंद कर रहे हैं और अब तक 2 लाख से ज़ायद अफराद इस वीडियो को देख चुके हैं। इस वीडियो की एक और ख़ास बात यह है कि इसमें जो शख्स परिंदे के साथ खाना खा रहा है, दरअसल वो आदमी वीडियो शेयर करने वाले इंस्टाग्राम सारिफ के वालिद हैं।
चीन में नई खलाई स्टेशन की तामीर मुकम्मल हो गई है, जिसके बाद चीन ने अपनी खलाई मशीन रवाना कर दिया है।
चीन में नए खलाई स्टेशन की तामीर मुकम्मल हो गई है, जिसके बाद से चीन ने अपना खलाई मशीन रवाना कर दिया है। गैर मुल्की खबररसां एजेंसी के मुताबिक खलाई मिशन सहराई गोबी से 3 खला नोर्दों को लेकर रवाना हुआ है। चीनी खला नोर्द 3 माह में अपना मिशन मुकम्मल करेंगे।
ईरान के सुप्रीम लीडर अयातुल्लाह ख़ामेनेई ने वोटर्स पर जोर दिया है कि वो 18 जून को होने वाले सदारती इंतखाबात के लिए भारी तादाद में बाहर निकले। उनके बकौल इस तरह की ताकत दिखाने से मुल्क पर बैरूनी दबाव कम होगा।
खबर रसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक आयतुल्लाह ख़ामेनेई ने बुध को टीवी पर एक तकरीर में कहा कि 48 घंटों से भी कम वक्त में मुल्क में एक अहम सरगर्मी होने वाली है। उन्होंने अपनी तकरीर में कहा कि लोगों की मौजूदगी और वोट से हकीकत में तमाम बड़े मामलात समेत मुल्क की किस्मत का तय्युन हो सकता है। आयतुल्लाह ख़ामेनेई का कहना था कि अगर नया सदर वोटों की वाज़ेह अक्सरियत से मुंतखब होता है तो वो ताकतवर तरीन सदर होगा और वो बड़े काम कर सकेगा। ईरान में 18 जून को सदारती इंतखाबात हो रहे हैं, जिसमें अदलिया के सरबराह और सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामेनेई के साथ ही इब्राहिम रईस को पसंदीदा तरीन उम्मीदवार करार दिया जा रहा है। इंतखाबात के लिए बाज़ाब्ता तौर पर सात उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल थे। ताहम बुध को एक मुअतदिल जबकि दो सख्त गीर नज़रियात के हामिल उम्मीदवारों ने दस्तबरदारी का ऐलान किया है।
सऊदी अरब में क़सीम रीजन की दारुल हुकूमत बुरैदा में इंजील मॉल में पहला सिनेमा घर का इफ्तिताह कर दिया गया है। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक सिनेमा आठ स्क्रीन पर मुश्तमिल है और इसमें तेरह सौ ग्यारह नशिस्तों की गुंजाइश है, जबकि अलग फूड कॉर्नर भी रखा गया है।
ज़राए का कहना है कि बुरैदा के इंजिल मॉल में जी सी एस की जानिब से अपनी नौइयत के मुनफरिद तजुर्बे का मौका फराहम किया गया है। इसके तहत फिल्मों के शायकीन देव हैकल फिल्मी मनाजिर का मुशाहिदा कर सकते हैं। वाज़ेह रहे कि ये मनसूबा मियार ज़िंदगी बेहतर बनाने वाले प्रोग्राम और समाई व बसरी अबलाग के आला इदारे की जानिब से शायकीन को ममलकत के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में अक़साम के तफरीहाती सरगर्मियाँ फराहम करने की पॉलिसी का हिस्सा है।
अमेरिका में सत्तर फीसद नौजवानों को कोरोना वैक्सीन लगाने पर जश्न मनाया गया, जबकि कोरोना के बायस लगाने वाले पाबंदियां भी ख़त्म कर दी गई।
गैर मुल्की खबर रसां एजेंसी के मुताबिक दुनिया भर की तरह अमेरिका में भी कोरोना की रोकथाम करने की कोशिश जारी है। इस सिलसिले में कोरोना वैक्सीनेशन का अमल तेज़ी से जारी है। न्यूयॉर्क में सत्तर फीसद नौजवान कोरोना की वैक्सीन लगवा चुके हैं, जिस पर जश्न मनाया गया और शानदार आतिशबाजी की गई। आतिशबाजी के इख्तिताम पर मुकामी हुकूमत ने न्यूयॉर्क में आयद कोरोना पाबंदियाँ ख़त्म करने का ऐलान किया। ताहम शहरियों से अपील की है कि वो कुछ रोज़ कोरोना की पाबंदियों पर अमल करें। न्यूयॉर्क की गवर्नर ने ऐलान किया कि अब हमारी रियासत का शुमार सबसे ज़्यादा नौजवानों को वैक्सीनेशन लगाने वालों में पहले नंबर पर होगा। हमने अवाम के ताउन से एक अहम संग मील उबूर किया है। न्यूयॉर्क के गवर्नर ने अहम संग मील उबूर करने पर सियासी जमातों के कायदीन, अवाम और डॉक्टर्स का शुक्रिया अदा किया।
अमरीकी सदर जो बाइडन और रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने बुध के रोज़ पहली सरबराही इजलास में असलहा कंट्रोल से मुतालिक बातचीत की।
अमरीका और रूस के दरमियान बर्फ़ पिघलने लगी है। दोनों ममालिक के सुदूर की जिनेवा में मुलाकात हुई है, जबकि दोनों ममालिक तनाव से भरपूर अरसे में भी मुश्तरका मकासिद के हुसूल में पेशरफ्त कर सकते हैं। जारी करदा एलामिया में बताया गया है कि रूस और अमरीका ताउन से आपस के तनाज़ात और जौहरी जंग के खदशे को कम करने में मदद कर सकते हैं। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन का कहना है कि जो बाइडन ने मुझे कातिल कहने पर वजाहत पेश की है, जो मैंने मान ली। अमेरिका ने खुले आम रूस को दुश्मन करार दिया, जो कि नहीं होना चाहिए था।
इनका मजीद कहना था कि जो बाइडन एक तामीर सोच वाले और तजुर्बेकार रहनुमा हैं। वहीं दूसरी जानिब अमरीकी सदर जो बाइडन का कहना था कि हमारा एजेंडा रूस मुखालिफ नहीं है। ईरान को एटमी हथियारों के हुसूल से रोकने पर हमारा रूस के साथ इत्तेफाक हुआ है। अमरीकी सदर का मजीद कहना था कि हम रूस के ख़िलाफ़ नहीं हैं, मगर इंसानी हुकूक़ पर हमेशा जोर दिया जाता रहेगा। वाज़ेह रहे कि अमरीका और रूस अपने अपने सफ़ीर की दोबारा तैनाती पर भी रजामंद हो गए हैं।
ईरान में सदारती इंतखाबात कल हो रहे हैं। तीन उम्मीदवार इंतखाबात से कबल ही दस्तबरदार हो गए।
गैर मुल्की खबररसां एजेंसी के मुताबिक ईरान में सदारती इंतखाबात के सिलसिले में जुमा को वोट डाले जाएंगे, जिसके लिए सात उम्मीदवार मैदान में थे। ताहम तीन उम्मीदवारों की जानिब से दस्तबरदारी के ऐलान के बाद अब चार उम्मीदवारों के दरमियान मुकाबला होगा। सदारती उम्मीदवार इब्राहिम रईस मजबूत तरीन उम्मीदवार समझे जा रहे हैं और अब्दुल नासिर हिम्मती के साथ इनका मुकाबला होगा। दीगर दो उम्मीदवारों में मोहसिन रज़ाई और डॉक्टर अमीर हुसैन गाजी शामिल हैं। सदारती इंतखाब में पाँच करोड़ नब्बे लाख वोटर्स अपना हक राय दही इस्तेमाल करेंगे। ईरान में सदर का इंतखाब बराह रास्त अवाम के वोटों से होता है। अट्ठारह बरस या इससे ज़्यादा उम्र के शहरी अपना हक राय दही इस्तेमाल कर सकते हैं। इस बार सदारती उम्मीदवारों के लिए 40 से 70 साल की उम्र मुतय्यन की गई है। सदारत के मनसब के लिए उम्मीदवार को इक्यावन फ़ीसद वोट हासिल करना होंगे और अगर ऐसा नहीं होता तो इंतखाबात के एक हफ्ते बाद सबसे ज़्यादा वोट हासिल करने वाले दो उम्मीदवारों के दरमियान दोबारा मुकाबला होगा। ख्याल रहे कि ईरान के मौजूदा सदर हसन रूहानी 2013 में पहली बार सदर मुंतखब हुए थे, जबकि 2017 के इंतखाबात में वो दोबारा सदारती इलेक्शन जीत गए थे। अलबत्ता ईरान के आइन के तहत वो मुसलसल तीसरी बार सदारती इलेक्शन लड़ने के अहल नहीं हैं।
नाज़रीन, आप देख रहे थे AR TV पर वर्ल्ड News. मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।
आप देख रहे हैं AR TV Channel. You are watching AR TV Channel.
शहर Hyderabad मुकाम मलकपेट में पाको martial art self defence academy का आगाज अमल में आ चुका है, जहां पर karate, Muay Thai, kick boxing, full contact, Thai boxing और एमएमए की तरबियत दी जा रही है और लड़कियों के लिए सेपरेट बैचेस का भी इंतजाम है। सैयद इफ्तिखार हुसैन की जेर निगरानी में इस एकेडमी से जुड़कर काफी स्टूडेंट इंटरनेशनल और वर्ल्ड चैंपियन बन चुके हैं। एडमिशन जारी है। हमारा पता S K plaza, first floor, beside top in town hotel, Malakpet railway station, Hyderabad.
तस्वीरें खींचना भी कहलाता है फनकारी, क्योंकि तस्वीरें बोलती हैं। तकारीब, शादी ब्याह या फिर रिश्ते के लिए हो आपको तस्वीरें बनवाना, चले आइए A R cam and snap studio. मर्दाना वजाहत को करना हो आश्कार या फिर खूबसूरती को करना हो तस्वीरों में दोबाला, खिंचवाएं अपनी तस्वीरें प्रोफेशनल से, जिनके हाथों और कैमरे का हुनर आपको कर देगा हैरान। वीडियोग्राफी और फोटोग्राफी के लिए सारे शहर में मशहूर, जहां किया जाता है उम्दा कागज का इस्तेमाल। A R cam and snap studio, तमाम तरह की वीडियो फोटोग्राफी के लिए रब्त पैदा करें इस नंबर पर nine two four six two four triple one eight. पता A R cam and snap studio, Malakpet, Hyderabad.